shera एक भारतीय सेलिब्रिटी bodyguard है। उद्यमी उन्हें भारतीय अभिनेता salmankhan के निजी अंगरक्षक के रूप में जाना जाता है। shera और गुरमीत सिंह जॉजी सुमर 19 मई उन्नीस सौ उनसत्तर को अंधेरी मुंबई में पैदा हुए थे। उनकी राशि वृषभ है। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा सेठ चुन्नीलाल दामोदरदास वखीलाला हाई स्कूल से पूरी की है। जब वो मुंबई में भवंस कॉलेज में ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ रहे थे तब उन्होंने अपने पिता के गैरेज में काम करने के लिए जूनियर कॉलेज छोड़ दिया था। उनके पिता नंदजी सिंह मुंबई में A to Z Singh garage and automobile shop नाम के एक गैरेज के मालिक है, जो उनकी माता का नाम प्रीतम और जॉली है। उनका टाइगर ऑफ अभय सिंह नाम का एक बेटा है जो एक अभिनेता और सहायक निर्देशक है। shera सिंह धर्म का पालन करते हैं और एक साक्षात्कार में उन्होंने साझा किया कि उनकी नौकरी की प्रकृति के कारण उन्हें अपनी पगड़ी छोड़नी पड़ी। उसने कहा, पहले मैं पगड़ी पहनता था, मैं एक सिख हूँ। नौकरी की वजह से मुझे पगड़ी छोड़नी पड़ी। भीड़ के कारण रखना संभव नहीं था, इसलिए मुझे अपने बाल कटवाने पड़े। मैंने टोपी वगैरह पहनना शुरू कर दिया। छोटी उम्र में shera ने बॉडी बिल्डर के रूप में अपना करियर शुरू किया। इसके बाद उन्होंने विभिन्न बॉडी बिल्डिंग प्रतियोगिता में भाग लिया। उन्नीस सौ सत्तासी में उन्होंने मिस्टर मुंबई जूनियर का खिताब जीता। उन्नीस सौ अट्ठासी में उन्हें मिस्टर महाराष्ट्र जूनियर प्रतियोगिता में भाग लिया और दूसरे स्थान पर रहे। उन्नीस सौ नब्बे के दशक की शुरुआत में कई भारतीय मशहूर हस्तियों ने उनके लिए अंगरक्षक के रूप में काम करने के लिए उनसे संपर्क करना शुरू कर दिया। वह Michael Jackson, Will Smith, Paris Hilton, Mike Tyson और जैकी चैन जैसी कई अंतर्राष्ट्रीय हस्तियों की सुरक्षा टीम का हिस्सा रहे हैं। एक साक्षात्कार में shera ने साझा किया कि उन्होंने मनोरंजन कार्यक्रम कंपनी विजपैक के स्थापक आंद्रे टिम्स के मार्गदर्शन में सुरक्षा में काम करना शुरू किया। shera ने यह भी बताया कि आंद्रे आंद्रे उसका पड़ोसी था और उसने shera को सुरक्षा विभाग में काम करने के लिए प्रेरित किया। इसके बाद shera सुरक्षा विभाग संभालने के लिए विजस्पक जुड़ गए। उन्नीस सौ पंचानवे में जब shera हिलफील्ड कॉन्स्टे की सुरक्षा टीम में काम कर रहे थे तब उनकी पहली बार salmankhan से मुलाकात हुई। बाद में कनाडाई अभिनेता कीनू रीव्स की पार्टी में उनकी सलमान से दोबारा मुलाकात हुई। कुछ दिनों बाद जब salmankhan की चंडीगढ़ में एक शो में भाग ले रहे थे तब तो भीड़ नियंत्रण से बाहर हो गई। घटना के बाद सलमान के भाई सोहेल खान ने सलमान की सुरक्षा के लिए एक और bodyguard रखने का फैसला किया। इसके बाद सोहेल ने shera को सलमान के निजी अंगरक्षक के रूप में नियुक्त करने का फैसला किया। एक इंटरव्यू में shera ने salmankhan के साथ अपने शुरुआती काम के बारे में बात की। उसने कहा, अपने शुरुआती कार्यों में से एक के दौरान मैं मलिक के साथ इंदौर में था। हम इस बहुत छोटी सड़क के कार से यात्रा कर रहे थे जब बहुत सारे प्रसंग मौजूद थे और अन्य लोग भी पैदल चल रहे थे। जाने और आने के लिए एक ही छोटी सी सड़क थी और हमें देर हो रही थी। मैं थोड़ा थका हुआ भी था। उसने मुझे एक गोली दी, बोले यह लो किसी चीज़ की एक खुराक उसने मुझे दी, मैंने लिया। आप इस पर विश्वास नहीं कर सकते कि मैं रास्ता साफ करने के लिए उनकी कार के सामने आठ किमी तक दौड़ा। यह भी कम था जो मैंने भाई के साथ किया था।
तब से मैं मालिक के साथ परिवार की तरह हूँ। shera ने आगे बताया कि शुरुआत में वह सुरक्षा व्यवस्था की जांच करने के लिए सलमान के शूटिंग शेड्यूल से एक दिन पहले जाते थे और उनकी सुरक्षा के बारे में आश्वस्त होने के बाद ही सलमान को शूटिंग स्थानों तक ले जाते थे। shera ने एक बार साझा किया था कि salmankhan के bodyguard होने के नाते उनका सबसे कठिन क्षण salmankhan के हिट एंड रन और काला हिरन मामले के दौरान था। उन्होंने कहा कि वह सलमान को कोर्ट कचहरी घुमाते रहे और उन्हें सलमान की स्थिति देखकर बुरा लगा। shera उस दौरान सलमान को भीड़ और मीडिया वालों से छिपाते थे। उन्होंने एक बार कहा था कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जो कुछ भी हासिल किया वह सिर्फ सलमान की वजह से हुआ है और उन्होंने shera के लिए कुछ भी किया, कोई भी एक bodyguard के लिए ऐसा नहीं कर सकता। एक इंटरव्यू में उन्होंने salmankhan के लिए अपनी भावना शेयर करते हुए कहा था, मालिक का मतलब मलिक है और सलमान मलिक मेरे लिए सब कुछ है। इंडस्ट्री और किसने अपने bodyguard के लिए ऐसा किया है, मैं उसके लिए अपनी जान दे दूंगा। वह मेरा भगवान है, जब तक जिंदा हूँ भाई के साथ रहूँगा। मैं हमेशा लोगों से कहता हूँ कि वे मुझे कभी भी भाई के पीछे या बगल में खड़ा नहीं देखेंगे। मैं किसी भी खतरे की आशंका में उसके सामने खड़ा रहूँगा। उन्होंने आगे कहा था कि मैं दूल्हे को ले जाने के लिए शादी में सजे घोड़े की तरह हूँ। मुझे केवल अपने मलिक की चिंता है और वह जहाँ भी जाते हैं वह होती है। मैं उसका यस मैन हूँ। आज तक मालिक ने जो भी कहा मैंने किया है, इसलिए मैं मालिक के परिवार का हिस्सा हूँ। दो हज़ार ग्यारह में salmankhan ने अपनी हिंदी फिल्म bodyguard shera को समर्पित की थी। फिल्म में shera ने फिल्म के टाइटल ट्रैक में कैमियो रोल किया था। सलमान ने shera की सुरक्षा कंपनी टाइगर सिक्योरिटी सर्विसेज के लोगो वाली bodyguard की वर्दी भी पहनी थी। एक इंटरव्यू में shera ने इस बारे में बात की। उसने कहा, उन्होंने मेरे बारे में यह फिल्म बनाई है, उन्होंने मुझे नचाया है, उन्होंने मुझसे इस प्रकार शुरू कराया है, उन्होंने फिल्म में मेरी कंपनी का लोगो लगाया है, उन्होंने मुझे कितना माइलेज दिया है। सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे को उन्होंने टाइगर सिक्योरिटी सर्विसेज नाम से एक सुरक्षा सेवा कंपनी शुरू की। उनकी कंपनी कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय हस्तियों का सुरक्षा प्रदान करती है। दो हज़ार बाईस में प्रसिद्ध कनाडाई गायक जस्टिन बीबर की सुरक्षा संभालने के लिए shera की सुरक्षा एजेंसी को काम पर रखा गया था, जबकि जस्टिन अपने संगीत समारोह Justin Bieber Justin World Tour India के लिए भारत में थे। एक इंटरव्यू में shera ने जस्टिन के लिए काम करने का अपना अनुभव साझा किया। उसने कहा, हम रात में गेटवे ऑफ इंडिया गए और अगले दिन शिवाजी नगर के पास की झुग्गियों में गए। अगली बार मैं उसे हेलीकॉप्टर में ले जाना चाहता था, लेकिन उसने मेरी कार में यात्रा करने पर जोर दिया। वह मेरी कार का उपयोग कर रहा था। उसे एक मॉल के कॉफी पीने की इच्छा हुई और वह इन ऑर्बिट मॉल जाने के लिए बसी रोड पर उतर गया। वह स्टारबक्स गए और जब तक वह पहुंचे, सब कुछ अस्त व्यस्त हो गया था और लोग इकट्ठा होने लगे। इससे पहले कि घबराहट हावी हो जाए, मुझे उसे वापस वैन में खींचना पड़ा और उसकी सुरक्षा के लिए तुरंत पास के होटल में एक कमरा बुक कराना पड़ा। 2019 में shera भारतीय राजनीतिक पार्टी शिवसेना में शामिल हो गए। पार्टी में अपने ट्विटर अकाउंट पर यह खबर साझा की कि ट्विटर में लिखा था, अभिनेता salmankhan जी यांच्या वफादार व विश्वासू बाप्तीत गायकनी shera जी यांनी आज मातोश्री निवासस्थानी येथे विधानसभा प्रमुखा मा. श्री उद्धव साहेब ठाकरे युवा सेनाप्रमुख यांच्या सम्मिलित शिवसेनेत जाहीर प्रवेश केला। अभिनेता salmankhan के वफादार और वफादारी गुरमीत सिंह उर्फ shera जी से आज मातोश्री आवास पर शिवसेना पार्टी प्रमुख मा श्रीमान उद्धव साहेब ठाकरे और युवा सेना प्रमुख शिवा सेन की मौजूदगी में सार्वजनिक प्रवेश किया जा रहा है। इस अक्टूबर 2016 को एक शख्स ने shera के खिलाफ डीएन नगर पुलिस स्टेशन में मारपीट का मामला दर्ज कराया था। shera के खिलाफ धारा 326 खतरनाक हथियारों या साधनों से गंभीर चोट 506 और 323 504 के तहत मामला दर्ज किया गया था और भारतीय दंड संहिता की धारा चौंतीस। हालांकि shera ने ऐसे सभी आरोपों से इनकार किया था और कहा कि उन पर लोगों के एक समूह ने हमला किया था। उसने कहा, मंगलवार को कुछ नहीं हुआ। मैं कोकिलाबेन अस्पताल में एक दोस्त से मिलने गया, फिर मैं पॉप टेट गया, जहां फोन पर मेरी बहस हुई, लेकिन कोई हाथापाई नहीं हुई। सुबह पुलिस मेरे घर आई और जब मैं उनके साथ डीएन नगर पुलिस स्टेशन जा रहा तो मुझे अपने ऊपर लगे आरोप की विस्तृत जानकारी नहीं है। कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्होंने जुहू से लेकर अंधेरी तक shera की कार का पीछा करने की कोशिश की और उनका रास्ता रोककर उन्हें जबरन रोकने की कोशिश भी की, लेकिन वह नहीं रुके। सीसीटीवी फुटेज से ऐसा लग रहा है कि इन लोगों ने shera को पीटने की योजना बनाई थी। हालांकि इसका कारण अभी तक पता नहीं चला पाया। बाद में shera इस मामले में निर्दोष साबित हुए। संजय भोकरे ऑफ कंपनीज की ओर से अंबाबाई तालीम संस्था द्वारा आयोजित पुरस्कार मिला था उन्हें।